हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ Veg Biryani. तो आप लोग देख सकते हैं जो हम Veg Biryani बनाए हैं बहुत ही स्वादिष्ट बनाए हैं। मैं फर्स्ट बार Veg Biryani बनाई थी और इतना टेस्टी बना था, घर में सबको इतना पसंद आया, मेरे पापा को इतना ज़्यादा पसंद आया कि पापा बोले बहुत ही टेस्टी बनाया बेटा। तो मुझे बहुत ही खुशी हुई और फर्स्ट बार बनाई थी तो आप लोग समझ ही सकते कितना मतलब कि कुछ कोई रेसिपी बहुत ही अच्छा बन जाता है तो सबको पसंद आता है, तो बहुत ही दिल एकदम खुश हो जाता है। तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के साथ भी मैं अपना जो Veg Biryani बनाई हूँ वो शेयर करती हूँ। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं एक तरफ चावल का पानी चढ़ा दी हूँ, इधर हम तेल डालेंगे। तो तेल यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि हमें सब्ज़ी को अच्छे से फ्राई करना है। तो सबसे पहले हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं चार मीडियम साइज़ के प्याज को हम रफली काट करके इसको फ्राई कर लेंगे और इसको बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये चार से पाँच मिनट में बहुत ही अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो इसको हम निकाल लेंगे। इसके बाद हम ग्रेवी के लिए तड़का रेडी करेंगे। तो यहाँ पे हम जीरा, दालचीनी का टुकड़ा, लौंग और एक इलायची डाल दी हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम दो से तीन तेज़पत्ता भी ऐड कर देंगे। तो जो हमारा तड़का है वो बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। यहीं पे हम प्याज को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं तीन मीडियम साइज़ का प्याज ली थी, इसको भी रफली काट करके और इसको हम बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। इधर हमारा जो चावल है उसका पानी भी हो चुका है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे हम देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें बॉयल आ रहा है। तो यहीं पे हम क्या करेंगे कि यहाँ पे दो से तीन तेज़ पत्ता यहाँ पे भी ऐड कर दें, इससे बहुत ही खुशबू आता है राइस में। और यहीं पे हम दो से तीन चम्मच फॉर्चून ऐड कर रहे हैं। अगर आप लोगों के पास घी है तो घी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि जो हमारा चावल एकदम खिला खिला बनेगा। तो यहाँ पे मैं चावल भी लगा रही हूँ। तो जितना बिरयानी बना, बनाना है उसी अनुसार आप चावल बना लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो हमारा प्याज था वो भी बहुत ही अच्छे से भुन चुका था। तो यहीं पे मैं गोभी को ऐड कर दी। तो यहाँ पे मैं काफ़ी सारा वेजिटेबल्स डाली हूँ, आप अपने मनपसंद का डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं गोभी, बीन्स और गाजर और मटर ली हूँ। तो मटर भी एकदम फ्रेश है और सब्जियाँ सारी फ्रेश है क्योंकि ठंडियों में तो बहुत ही अच्छा गाजर भी आता है, बीन्स, गोभी। तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो सोयाबीन भी ऐड कर सकते हैं। और यहीं पे हम हल्दी डाल देंगे। तो एक चम्मच के करीब हल्दी डाली हूँ छोटी चम्मच से। यहाँ पे एक चम्मच बड़ी चम्मच से लाल मिर्ची पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे एक चम्मच धनिया डाल दिए हैं, आधा चम्मच हम यहाँ पे जीरा पाउडर डाल दिए हैं और आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे मैं मटर भूल गई थी, तो अब हम इसमें मटर भी ऐड करके इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखे हैं फ्रेंड्स।
तो इसको हम चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहीं पे हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं दो से ढाई चम्मच नमक डाली हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा ज़्यादा बिरयानी बना रही हूँ। यहाँ पे फ्रेश, एकदम फ्रेश दही इस्तेमाल करी हूँ। तो ये एक कटोरी दही है, फ्रेश दही का ही इस्तेमाल करिएगा। जब आप दही डालते हैं उस समय गैस को बंद करके सब्ज़ी को अच्छे से ठंडा होने के बाद ही इसमें दही ऐड कीजिएगा। और जब दही ऐड कीजिएगा तो अच्छे से हम सब्ज़ी में मिक्स कर लिए थे। उसके बाद गैस जलाए थे। यहीं पे हम डेढ़ चम्मच के करीब बिरयानी मसाला डाल दिए हैं और उसके बाद हम अच्छे से चला देते हैं एक बार। अब हमारा जो सब्ज़ी है वो बन कर के रेडी है। थोड़ा सा और पकाऊंगी। इधर हमारा जो चावल है वो भी बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो यहाँ पे हम चावल का जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो भी निकाल दिए हैं और चावल को हम नब्बे परसेंट तक कुक किए हैं, अच्छे से नहीं पकाए हैं फ्रेंड्स, थोड़ा हल्का सा कच्चा ही रखेंगे इसको। और उसके बाद देख सकते हैं जो हमारा ग्रेवी वाला सब्ज़ी था, गोभी, गाजर, मटर, ये सब जो हम ग्रेवी बनाए थे वो डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं आधा सब्ज़ी यहाँ पे नीचे बैठा दूँगी, उसके बाद आधा राइस डालेंगे। तो यहाँ पे बहुत ही गर्म हो रहा था राइस, तो मैं बहुत ही आराम से डाल रही हूँ, थोड़ा थोड़ा कर करके। यहाँ पे जो राइस ली जितना है ना उसके आधा हम अभी डाल देंगे, उसके बाद आधा ऊपर से डालेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा डाल चुकी हूँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग। तो यहीं पे हम जो प्याज को ब्राउन किए थे वो डाल देंगे। तो आधा ब्राउन किया हुआ प्याज अभी डाल देंगे। उसके बाद अगर आपके पास पुदीना या धनिया का पत्ती हो वो भी ऐड कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा खुशबू आती है धनिया पत्ती और पुदीना पत्ती से। यहाँ पे अब जितना जो हमारा सब्जी बचा है वो सारा डाल देंगे इसमें। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा राइस बचा था वो सारा डाल देंगे इसमें और इसको चारों तरफ से अच्छे से फैला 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 के डालेंगे और गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो कर देंगे। और यहाँ पे जितना भी प्याज बचा था वो सारा ऐड कर दिए हैं फ्रेंड्स। और यहीं पे मैं थोड़ा सा फूड कलर ली थी, तो रेड कलर का फूड कलर था, आप जैसा कलर करना चाहते हैं, येलो येलो तो हल्दी से ही हो जाएगा, अगर ग्रीन चाहिए तो ग्रीन फूड कलर इस्तेमाल कर सकते हैं। यहीं पे मैं बड़ा सा ढक्कन लेकर के अच्छे से ढक दी हूँ, चारों तरफ से ये ढका हुआ है। ऊपर से हम वज़नदार कुछ रख देंगे और इसको पंद्रह मिनट तक हम इसको ढक करके पका लिए फ्रेंड्स। चलिए अब इसको हम चेक कर लेते हैं। तो ये पंद्रह मिनट के लिए हम इसको एकदम अच्छे से ढक करके और उसके बाद पका लिए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही अच्छा खुशबू भी आ रहा है। यकीन नहीं मानिएगा फ्रेंड्स, मैं फ़र्स्ट बार बनाई हूँ, इतना खुश हो गई है बिरयानी बना करके और सब लोगों को खिलाया ना, बहुत ही तारीफ़ कर रहे थे सब लोग। तो आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि मैं आप लोगों के साथ कटहल वाली बिरयानी की रेसिपी शेयर करूँ कि नहीं। कटहल की बिरयानी भी बहुत ही टेस्टी बनती है, तो एक बार मैं कटहल की बिरयानी भी बनाऊंगी तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। फ़िलहाल आप लोग ये बताइएगा कि मेरी रेसिपी, ये आप लोगों की बिरयानी वाली रेसिपी कैसी लगी। आप लोग मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो आप लोगों को मिलती रहेगी।